Hello everyone, welcome to for nurses preparation YouTube channel. I am Neeraj Kumar Kaithal. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे basal metabolic rate के बारे में, BMR के बारे में। इस टॉपिक से नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अक्सर इसकी डेफिनेशन और इसके वो फैक्टर्स जो इसे बढ़ाते या घटाते हैं, इनके बारे में पूछा जाता है। हमारी कोशिश रहेगी कि हम सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को इस वीडियो में कवर करें। Let's begin. First definition, amount of energy expenditure by man at rest. जब हम रेस्टिंग फेज में होते हैं, रिलैक्स मोड में होते हैं, तब हमारी बॉडी के द्वारा कितनी एनर्जी खर्च हो रही है, यही BMR कहलाता है। रेस्टिंग फेज में बॉडी के द्वारा जीवित रहने के लिए सभी मेटाबॉलिज्म को चलाते रहते समय कितनी एनर्जी खर्च की जा रही है, यही रेट basal metabolic rate या BMR कहलाता है। नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं उन सभी फैक्टर्स की जो कि BMR को या तो इंक्रीज करते हैं या फिर डिक्रीज करते हैं। सबसे पहले factors that increasing BMR. First, male have higher BMR than females. Males में फीमेल की तुलना में हाई BMR देखा जाता है। Next, tall and thin people have high BMR. पतले और लंबे लोगों में जो BMR है वो हाई रहता है। नेक्स्ट पॉइंट, ग्रोइंग एज। अगर किसी बच्चे में या एडोलेसेंट में या प्रेग्नेंट वुमेन में आप BMR देखेंगे तो वो नॉर्मल की तुलना में हमेशा बढ़ी हुई मिलेगी। नेक्स्ट पॉइंट, फीवर होने पर भी BMR हाई मिलेगा आपको। नेक्स्ट पॉइंट, स्ट्रेसर्स। अगर कोई क्लाइंट, कोई पर्सन स्ट्रेसफुल कंडीशंस में है तो उसके अंदर हाई BMR मिलेगा। इसके अलावा स्मोकिंग करने पर या कैफीन लेने पर, कॉफ़ी आदि पीने पर भी आपको हाई BMR देखने को मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट, बढ़ा हुआ थायराइड का लेवल यानी हाइपरथायरॉयडिज्म कंडीशन में भी आपको BMR हाई मिलेगा।
इन्फेक्शन होने पर, इन्फेक्शियस डिजीज होने पर BMR हाई रहेगा। कोल्ड एंड हॉट एनवायरनमेंट, गर्म और ठंडे एनवायरनमेंट से भी आपका BMR बढ़ जाता है। अब बात करते हैं उन फैक्टर्स की जो कि बॉडी के BMR को डिक्रीज करते हैं। सबसे पहले माल नरिशमेंट। अगर कोई माल नरिश्ड पर्सन है तो उसमें BMR नॉर्मल से कम मिलेगा। इसके अलावा जब हम सो रहे होते हैं, स्लीपिंग स्टेट में होते हैं, तब भी हमारा BMR डिक्रीज हो जाता है। Next, short and fatty people. जो पर्सन जिनकी हाइट कम है और मोटे हैं, ओबेज हैं, फैटी हैं, तो उनमें भी BMR आपको कम मिलेगा। इसके अलावा ओल्ड एज पर्सन, बूढ़े लोग जिनमें जो बॉडी सरफेस एरिया है वो कम हो जाता है, लीन बॉडी मास होता है, पतले दुबले होते हैं, उनके अंदर भी आपको डिक्रीज BMR देखने को मिलेगा। जब आप फास्टिंग स्टेज में होते हैं, स्टारवेशन कर रहे होते हैं, कई समय से भूखे होते हैं, तो उस समय भी आपको BMR डिक्रीज मिलेगा। इसके अलावा हाइपोथायरॉयडिज्म की स्टेट में भी BMR कम हो जाता है। सो एवरीवन, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने BMR को कवर किया है, इसकी डेफिनेशन और फैक्टर्स को जो कि BMR को अफेक्ट कर सकते हैं। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए for nurses preparation YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks a lot, best of luck.